दोस्तो अगर आप भी रोहित शर्मा और विराड कोहली को दुनिया का सबसे खतरना खिलाडी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजेगा दोस्तो टॉप एट में अफगानिस्तान से मिली करारिहार के बाद भी घमंडिया आउस्ट्रेलिया ने एक वाफ फिर टीम इंडिया को है धमकाया T20 World Cup भी भारत के मूँ से छीनने का एलान करते हुए आस्ट्रेलिया के बड़े बड़े खिलारियों ने बढ़ाई है करोडो हिंदस्तानियों की टेंशन लेकिन हार्दिक ने मूतोर जवाब देकर कंगारू खिलारियों को सिखाया है सबक तो आकिर मिचल स्टॉक से लेकल डेवीड वार्नर यहां तक ही टेबे सेट ने भारत को क्यो दे दी है खुली धमकी ऐसा क्या इन खिलारियों ने कह दिया कि पूरे हिंदुस्तान में उथल पुथल मच गया फिर कैसे हार्दिक पाइंडया ने मूतोर जवाब देकर पूरे आस्ट्रेलिया में मचा दी हर कंप मैच से पहले इन सभी की बीच हुई जुबानी जंग तों आपको जरूर दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है बारत एक बार वर्लकप की ट्रॉपी जीत पाई गया नहीं अपनी राहे में नीचे कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों टी ट्वांटी वर्लकप में आए दिन रोमांच देखने को मिल रहा है अब सेमी फाइनल की लड़ाई धिरे धिरे बढ़ती जारी है आई दिन मैच में उलट फेरो रहा है जहां भारती टीम ने बांगलादेश को 50 रनों से करारी धुल चटा कर इतिहासिक जीत दर्ज की और पॉइंट स्टेबल में पहले पायदान पर विराज मान हुई साथ ही सेमी फाइनल में पहुंचने की जगे लगबग पकी कर ली लेकिन वहीं वंडे विशुकप की चैंपिन टीम आउस्टेलिया को अफगानिस्तान ने 21 रनों से राकर पूरा इतिहास पलट कर रख दिया और आस्टेलिया के सपने को चकना चूर कर दिया इन दोनों टी सेवन डे विशुकप में मिली हार का बदला लेने के इरादे से मैदान पर उतरेगी और दोनों टीमों के बीच जबर्दस मुकाबला देखने को मिल सकता है तीम में एक से खुंकार के लाड़ी भरे हुए हैं और दोनों टीमें शांदार परफॉरमस कर रही है धारती टीम क किसी भी हाल में इस मुकाबले को जीत कर बदला लेना चाहेगी और आस्ट्रेलिया के सफ़र यहीं समाप्त करना चाहेगी लेकिन वहीं आस्ट्रेलिया भी जान लगा सकती है किसी भी अद तक मैच को जीतने के लिए जा सकती है और इसलिए यह मुकाबला हाई वोल्टेज क को देखने को मिल सकता है इस मुकाबले को देखने के लिए करोड़ो क्रिकेट फैंस बेसाबरी से इंतजार कर रहे हैं लेकिन आस्ट्रेलिया को अफगानिस्तान से मिली हार खूप सता रही है मंगर उसके बावजूद आस्ट्रेलिया के खिराड़ी अभी बिगहमर्ण में है और उन्होंने अगले मैच में भारती टीम को राने के खूली धंकी देदी है डेविड वार्ना ने मिचल माउश यहां तक की टेविस सेड ने भारत को कुछ चलने की बात कहते हुए कुछ ऐसे शब्द कह दिये ये पूरा इंदोस्तान बॉकला उठा लेकिन वही फिर टीम इंडिया की बेज़दी के बदला लेने के लिए आर्दिक पांडिया सामने आया और उन्होंने अपने तीके शब्दों से और इस्टेलिया के खिलाडियों की ना केवल बोलती बंद कर दी बलकि पूरे टीम में मातम फैला कर रख दिया और इन सभी के बीच जुबानी को सुनाते हैं अफगानिस्तान से मिली हार के बाद भी गमन में आकर डेविड वार्नर ने भारत को धंकी देते हुए कहा हमें कमजोर टीम को हराने में मज़ा नहीं आता हम भारत को शर्मनाक हर का स्वाद अच्छा कहेंगे हमें पूरी तैयारी कर ली है किसी भी हाल में हम भारत को धंकी देते हुए कहा हमें अफगानिस्तान से मिली हार के दुख काफी है लेकिन हम टीम इंडिया को किसी भी हाल महरा कर रहेंगे वैसे भी भारती टीम के खिलाड़ी पूरी तरह से फ्लॉप चल रहे हैं हमें टीम इंडिया को अनाना बिल्कुल भी मुश्किल का क कोली रोईद भी पूरी तरह से फ्लाब चल रहे हैं और जिस तरह से हमने वन्डे विशुकाप में धोया था उसी इंडाज में हमने यहां भी कारणामा करने वाले हैं इन सभी औस्टेलियाई खिराईयों की धंकी सुनकर गुस्से से आग बबूला होकर आर्दिक पांड़ सामने और फिर मुतोर जवाब देते हुए सबक सिखाया और कहा कि वाह क्या बात है जो अफगानिस्तान से नहीं जीच सके हुए हमें धंकी दे रहा है बहुत जल्द दूद का दूद और पानी का पानी होने वाला है हम भी इस मुकाबले के लिए बेसबरी से इंतजार कर र पूरे ऑस्टेलिया के खेमे में भी मातम फैला दिया लेकिन दोस्तों अब आपको क्या लगता है भारती टीम इस बार वल्लकप के ट्रॉपिय अपने नाम कर पाए गिया नहीं नीचे कमेंट करके जरूर बताईए और इस मैच का पूरा क्रजिट हार्द पान्टिया को दे है कैसे हार्देक ने दिलाई टेम इंडिया को कभी ना भूलने वाली जीत क्यों कोहली का बयान सोशल मीडिया पर हो रहा है तेजरी से वारल क्या कुछ हार्देक और रोहित के लिए कोहली ने कहा ये तो हम आपको जरूर सुनाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगत है विराट कोहली रोहित शर्मा और हार्देक पांडिया में कौन सबसे खतरनाग खिलाडी है कॉमेंट में जरूर बताइए दोस्तों सुपरेच में टेम इंडिया का दूसरा मुकाबला बांगलादेश के साथ सर विवियन रिचर्ट से स्टेडियम में खिला गया इस मुका 90 रनों का कभी ना हासिल कर पाने वाला लक्ष खड़ा कर दिया भारत की तरफ से हार्दिक पांडिया ने 27 गेंदों पर तूफानी बल्लेबाजी करते हुए 3 खतरनाक छक्या और 4 चौकी की मदद से 50 रन ठोके वहीं शेवम दूबे ने भी 34 रन बना कर टीम इंडिया को यह पहुचाया इस लक्ष का पीछा करने उतरी बांगलादेश की शुरुआत तो काफी खराब हुई हार्दिक पांडिया कुल्दी पियादो और जस्प्री दुम्रा की घातक गेंदबाजी के आगे बांगलादेश के एक भी बल्लेबाज मैदान पर टिक नहीं सके लेकर इस मकाबले को बड़े ही आसानी से अपने नाम कर सूपर 8 में लागातार दूसरी जीत दर्श कर ली और इसी के साथ सेमी फाइनल में अपनी जगे पकी कर ली भारती टीम की ये यादगार जीत देखकर पूरा स्टेडियम खुशे से जोम उठा था हर तरफ खिलारियों की तारीफे होने लगी सब ही खिलारी काफी खुश थे लेकिन उनके खेमे में खुशी की लेहर थी वही विराट कोहली ने मैच खत्म होने के बाद एक इंटर्विव देते हुए रोहित शर्मा और हार्दिक पांडिया के लिए तारीफों के कसीदे हा की टीम ने शानदार जेत दर्च के सब ही खिलारियों ने अपना योगतां दिया इस बार वाल्ड कप की ट्रॉफी हमारी है हमें लेने से ये कोई नहीं रोक सकता रोहित अच्छे कपतानी कर रहे हैं बंगला देश के खिलाफ मैच का असली हीरो हार्दिक है वै जतनी भी उसकी तारीफ करू कम है हार्दिक ने जबरदस्त बल्लेबासी की और टीम को संभाला उसके बाद अच्छी गेंदबासी किया विकेट निकाल कर दिया ऐसा गरना किसी एक खिलाडी के लिए काफे मुश्किल होता है लेकिन हार्दिक ने गर्दिक खाया मुझे रोहित पर प हार्दिक पांडिया और विराट कोहली में कौन सबसे खतरना खिलाडी है हमें अपने जवाब कॉमेंट में जरूर बताइए दोस्तों सूपर एट के दूसरे मुकाबले में बांगलादेश के खिलाफ हार्दिक पांडिया ने तूफानी बले बाजी और फिर घातक गेंद बाजी से टीम इंडिया को दिलाई फिर जीत बने मैन आफ दा मैच लेकिन उसके बाद उन्होंने अपना ये वाड रोहित चर क्यों हार्दिक पांडिया ने अपना वर्ल्ड कप रोहित को दे कर दिया उन्होंने भावुक कर देने वाला बयान ये तो हम आपको जरूर दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है रोहित और हार्दिक में कौन है बहतर कप्तान नीचे कॉमेंट करके जरू मंतरित किया और खुद गेनबाजी करने का फैसला किया लेकिन बांगलादेश के कप्तान के लिए ये फैसला अपने ही पैरों पर कुलहाडी मारने जैसा साबित हुआ क्योंकि इस मुकाबले में रोहित और कोहली का भी बल्ला जमकर दहाड़ा वहीं रीशप पंत ने भी ब हार्दिक पांडिया ने सबसे अधिक रन 27 गेन पर तीन खतरनाक छक्के की मदद से 50 रन बनाए इस लक्षे का पीछा करने उतरी बांगलादेश की शिरुवात बहत खराब हुई हार्दिक पांडिया और कुल्दीब यादव की खतरनाक फिरकी के आगे बांगलादेश के ए अतिहासिक जीत दिलाती और इसी के साथ भारतिय टीम सेमी फाइनल में प्रवेश कर गई सुपर एट में टीम इंडिया लगातार दो मैच जीत चुकी है जिसकी खुशी पूरे स्टेडियम में जलक रही थी सभी दर्शक बहत खुश थे वहीं भारतिय खेमे में भी खुश झाल्डा़ी चिलाती भीजश भारतिय ख conquist वो पुशी खुश्य ़िफू बहां भीज़गातार भीज़ीन में लीज़गर ़ बहचीज़ान में इनति Science, we